हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं All My Sons चैप्टर के एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि है All My Sons is a drama concerning social responsibility in personal life discuss. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि All My Sons जो है वह व्यक्तिगत जीवन में सामाजिक जिम्मेदारी से संबंधित एक नाटक है, इसके बारे में चर्चा कीजिए, डिस्कस कीजिए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि अगर एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन तो किस प्रकार से आप लिखेंगे। तो यहाँ पे दिया गया है the title All My Sons is taken from the last words of Joe Keller the tragic character in the play. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो All My Sons का जो शीर्षक है यानी कि टाइटल जो है वह लिया गया है जो केलर के आखिरी शब्दों से, यानी कि जब वह मरने वाला होता है उससे पहले ये बोलता है, वहाँ पे जो है इसका शब्दों को लिया गया है जब ये बोलता है, और यह जो है एक दुखद कैरेक्टर यानी कि दुखद नायक या चरित्र है इस नाटक का। His sense of guilt before his death, यानी कि उसको जो है अपराधी होने की भावना हो जाती है अपने मरने से पहले, यानी कि जो केलर जो है जब मरने जाता है उससे पहले उसको लगता है कि वह जो है एक अपराधी है। He quotes the word of his deceased son Larry, वह जो है अपने मरे हुए यानी कि मृतक जो उसका बेटा है उसके शब्दों को जो है उल्लेखित करता है। Who perform penance for the death of twenty one pilots due to the loss of social responsibility. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो कि जो उसका बेटा है लैरी, वह क्या करता है, तपस्या करता है, यानी कि मृत्यु धारण कर लेता है, अपने आप को मार लेता है, आत्महत्या कर लेता है, क्योंकि उसे लगता है कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि सामाजिक जिम्मेदारी की कमी की वजह से जो है ट्वेंटी वन पायलट्स यानी कि इक्कीस पायलट की जो है जान गई है, इसके लिए जो है वह फांसी लगा लेता है और मर जाता है, मतलब आत्महत्या कर लेता है। वह ऐसा क्यों करता है? To demonstrate his personal responsibility to his family, वह जो है अपने परिवार के प्रति जो है अपनी व्यक्तिगत जिम्मेदारी दिखाने के लिए ऐसा करता है कि वह जो है कितना जिम्मेदार व्यक्ति है, इसीलिए जो है वो आत्महत्या कर लेता है, क्योंकि उसे लगता है कि कितने बड़ी सामाजिक जिम्मेदारी की कमी हो गई जिसकी वजह से जो है इक्कीस पायलट की जान चली गई। It emphasizes the importance of social responsibility, यह जो है सामाजिक जिम्मेदारी के महत्व को जोर देता है, यानी कि यहाँ पे हमें सामाजिक जिम्मेदारी की महत्व के बारे में पता चलता है कि सामाजिक जिम्मेदारी भी कुछ चीज़ होती है। कुछ लोग व्यक्तिगत जिम्मेदारी के पीछे ही केवल रहते हैं, अपने परिवार के बारे में केवल सोचते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है हमें मालूम चलता है कि हर एक व्यक्ति की सामाजिक जिम्मेदारी भी है, उसे समाज के लोगों के साथ क्या कैसा व्यवहार करना है और कैसे रहना है, ये भी किसी भी व्यक्ति की जिम्मेदारी होती है। यहाँ पे आगे कहा जा रहा है Larry death inspired Joe Keller to learn his social responsibility. Larry की मृत्यु जो है, जब लैरी मर जाता है तो उसकी मृत्यु जो है जो केलर को जो है सामाजिक जिम्मेदारी सीखने के लिए प्रेरित करती है, यानी कि जो केलर जो है तब जो है सामाजिक जिम्मेदारी को समझता है और उसे सीखने के लिए प्रेरित होता है, क्योंकि उससे पहले केवल उसे व्यक्तिगत जिम्मेदारी दिखती है कि वह जो है खूब सारा पैसा कमाए और अपने परिवार को जो है अच्छी स्थिति में रखे, और वो समाज के बारे में नहीं सोचता है, वह सोचता है समाज के बारे में जो भी कुछ हो लेकिन मेरा परिवार जो है वो सुरक्षित रहे।
Joe hears Chris realises Larry letter. जो जो है सुनता है कि उसका जो पुत्र है क्रिस, वह जो है लैरी के लेटर को समझ चुका है और देख चुका है। So he said with a broken heart they were all my sons. इसलिए वह जो है जो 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 कि जिसकी वजह से जो है सिलेंडर्स की आपूर्ति होती है, फटे हुए सिलेंडर्स की, और इक्कीस पायलट्स की मृत्यु होती है, तो उसे जो है एहसास हो जाता है और वह जो है अपने टूटे हुए हृदय से यानी कि दिल से जो है बोलता है कि they were all my sons, यानी कि वे सब जो है मेरे बेटे थे, क्योंकि उसका बेटा भी उसी साथ मर गया था और इसीलिए वो समझता है कि वो सब भी मेरे ही बेटे थे, क्योंकि उन लोगों ने जो है देश के लिए बलिदान दिया। Joe Keller saw the personal gain to his family as greater than the harm he did to society. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो केलर जो है अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए समाज के लिए जो नुकसान पहुँचाता है उसको जो है बहुत ही बुरी तरीके से देखता है, यानी कि उसे लगता है कि उसने जो है समाज को नुकसान पहुँचाया है अपनी पर्सनल गेन के लिए, यानी कि अपने पर्सनल यानी कि व्यक्तिगत लाभ के लिए। In the end the death of his own son Larry shows that he can not see his family as a separate from society. अंत में यानी कि जब ये नाटक का अंत होता है तब जो है वह उसका जो जब उसको पता चलता है कि उसका पुत्र जो है वो मर गया है, तो उसको देखने के बाद ये ऐसा दिखाता है, यानी कि जो को जो है ऐसा महसूस होता है कि वह जो है अपनी फैमिली को समाज से जो है अलग नहीं देख सकता, यानी कि जिस प्रकार से समाज के साथ वह व्यवहार करता है उसी प्रकार से उसे अपने फैमिली के साथ भी व्यवहार करना पड़ेगा। अगर वह अच्छा समाज के साथ व्यवहार करता है तो उसके साथ अच्छा होने की उम्मीद ज़्यादा होगी, लेकिन अगर जो है वो अच्छा नहीं समाज के साथ व्यवहार करता है तो वह अपने आप को अलग नहीं कर सकता समाज से। समाज की जो भी परेशानियाँ हैं उसको भी सहन करनी पड़ेंगी। जैसे कि वह फटे सिलेंडर की आपूर्ति कर देता है और इक्कीस पायलट्स की जान चली जाती है, लेकिन यहाँ पे उसका बेटा बच जाता है, लेकिन उसे बहुत ही ज़्यादा दुख होता है और वह बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस करता है कि उसके पिता के सिलेंडर्स की वजह से इतने लोगों की जान गई है और इसीलिए वह जो है आत्महत्या कर लेता है। तो कहीं ना कहीं समाज के ऊपर यह गलत इम्पैक्ट डालता है, तो इसके फैमिली के ऊपर भी गलत इम्पैक्ट यानी कि प्रभाव पड़ता है। Joe Keller believes that he is directly responsible for the death of his sons due to loss of social responsibility. Joe Keller जो है समझता है, विश्वास करता है कि उसी की वजह से जो है वह जो है वही कारण है, यानी कि वह जो है डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है, यानी कि वही जो है जिम्मेदार है उसके बेटे के मृत्यु के लिए। तो यहाँ पे वह समझ जाता है। Joe Keller obsessed with profit led to whole series of corruption, whereas Joe Keller sees his responsibility toward his family. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो केलर जो है अपने जो है पैसे कमाने की जुनून में वह जो है बहुत ही भारी जो है करप्शन कर देता है, बहुत ही ज़्यादा जो है एक सीरीज कर देता है करप्शंस का, यानी कि भ्रष्टाचार का अपने मुनाफे के लिए, क्योंकि उससे बहुत ही ज़्यादा पैसा कमाने की जुनून होता है ताकि उसका परिवार जो है अच्छी तरीके से रहे और उसके जो बेटे हैं वह अच्छा जीवन व्यतीत कर सकें। इसीलिए वह जो है बहुत ही ज़्यादा करप्शन करता है अपने धंधे में। Joe Keller sees his responsibility toward his family but he can not see social responsibility. और इस जुनून में जो है वह अपने परिवार की जो जिम्मेदारी है वही केवल लेता है, और इसके बजाय जो है वह समाज की ज़िम्मेदारी को नहीं देख पाता कि समाज को भी जो है अच्छा बनाना है और समाज को भी अच्छा सहयोग प्रदान करना है। लेकिन ऐसा ना करके वह केवल अपनी फैमिली के बारे में सोचता है, समाज के बारे में नहीं सोचता है और गलत सिलेंडरों की आपूर्ति कर देता है, जिससे 21 पायलट की जान चली जा चली जाती है। Society and individual life are united and inseparable that Joe Keller has forgotten. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो जो केलर है वह जो है समझता है, बाद में समझता है कि यहाँ पे society and individual life are united and inseparable that Joe Keller has forgotten. Joe Keller जो है भूल जाता है कि जो सोसाइटी है यानी कि जो समाज है और एक व्यक्तिगत लाइफ है यानी कि किसी की एक जीवन है व्यक्तिगत, वह जो है एकजुट और अविभाज्य है, यानी कि समाज और व्यक्तिगत लाइफ दोनों जो है एक एक समान है, यानी कि एकजुट है और इनसेपरेबल यानी कि अविभाज्य, यानी कि समाज को और व्यक्तिगत जीवन को जो है अलग नहीं किया जाता है। That Joe Keller has forgotten, लेकिन जो केलर इसे भूल जाता है। जो केलर समझता है कि उसका सामाजिक जीवन अलग चीज़ है और व्यक्तिगत जीवन अलग चीज़ है, और वह सोचता है कि मेरे सामाजिक कुकर्मों से मेरे व्यक्तिगत जीवन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके सामाजिक गलतियों की वजह से, समाज के प्रति कम रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से, ज़िम्मेदारी की वजह से उसका पुत्र जो है लैरी जो है आत्महत्या कर लेता है। यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब भी कोई समाज के प्रति अच्छे तरीके से नहीं रहेगा तो उसका जो है प्रभाव उसकी फैमिली पर भी यानी कि उसके व्यक्तिगत जीवन पर भी पड़ेगा। इसीलिए समाज के साथ हमें अच्छे तरीके से रहना चाहिए। Here we see that All My Sons is a drama related to social responsibility in personal life. यहाँ पे हम देखते हैं कि जो All My Sons ड्रामा है यानी कि नाटक है, वह जो है social responsibility in personal life से रिलेटेड है, यानी कि आपकी पर्सनल लाइफ में सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, यानी कि सामाजिक जिम्मेदारियाँ होनी चाहिए। ये नहीं कि केवल आप अपनी व्यक्तिगत ज़िम्मेदारी लेकर चलें और समाज को एकदम बाइकाट कर दें, अलग कर दें। आपको समाज को साथ में लेना पड़ेगा और खुद को भी साथ में लेना पड़ेगा, इन दोनों को आप अलग नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हम लोग यही देखते हैं कि ये जो ड्रामा है वह रिलेटेड है, यानी कि कंसर्निंग है किससे, social responsibility in personal life से। तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया इस क्वेश्चन का आंसर जो कि है All My Sons is drama concerning social responsibility in personal life discuss. तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा और इस तरीके के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो आप उसे लिखने में सक्षम होंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।